प्रभास की छत्रपति रिलीज हुई थी 2005 में और ये एक तेलुगु मूवी थी जिसको डायरेक्ट किया था एस एस राजमौली ने। इस फिल्म में प्रभास के साथ श्रेया सरन भी नजर आई थी। छत्रपति एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई थी। अब इस फिल्म का बॉलीवुड रीमेक भी तेलुगु एक्टर रिलीज होने वाला है, जिसमें BellamkondaSreenivas नजर आएंगे, जिन्होंने अल्लुडु सीनू, जय जनकी नायका, साक्ष्यम, राक्षसुडु, सीता, कवचम जैसी फिल्में दी हैं। और इनकी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर कुछ ज़्यादा कमाल तो करती नहीं है, लेकिन जब उनके हिंदी डब्ड वर्जन यूट्यूब पर रिलीज कराए जाते हैं तो भाई यार रिकॉर्ड तोड़, सही में भाई हर चीज़ का रिकॉर्ड तोड़ देते हैं ये। जैसे कि जय जनकी नायका के 707 मिलियन प्लस व्यूज़ हैं, सीताराम के 586 मिलियन प्लस व्यूज़ हो गए हैं, कवचम के 339 मिलियन प्लस व्यूज़ हो गए हैं, अल्लुडु अदर्स के भी 245 मिलियन प्लस व्यूज़ हैं। देख लो भाइयों, इनकी मोस्टली मूवीज़ वैसे तो एवरेज ही रहती है, पर यूट्यूब पर ऐसा तहलका मचाया जाता है ना कि सही में बीच बीच में तो कमेंट्स भी यही आने लग गए थे, अल्लुडु अदर्स हिंदी डब में कब आएगी। मतलब भाई इतनी तगड़ी फैन फॉलोइंग है इनकी यूट्यूब पर। इस फिल्म में बेलमकोंडा के अपोजिट नुसरत भरूचा नजर आएंगी, जिन्होंने बॉलीवुड में काफ़ी अच्छी अच्छी फिल्में दी हैं, जैसे कि ड्रीम गर्ल, जनहित में जारी, सोनू के टीटू की स्वीटी। तो इनसे तो एक्टिंग की पूरी उम्मीद है मुझे। अब बात कर लेते हैं डायरेक्टर की, तो वो है वीवी विनायक, जो पहले भी एक रीमेक बना चुके हैं जिसका नाम है कैदी नंबर 150, और वो फिल्म सुपरहिट हो गई थी। फिल्म रीमेक थी थलपति विजय की कत्थी फिल्म की। देखा जाए तो इन्होंने रीमेक अच्छे से ही बनाया था, मुझे भी फिल्म काफ़ी पसंद आई थी, लेकिन फिर भी मुझे वीवी विनायक की डायरेक्शन पर थोड़ा सा डाउट है, और वो इसलिए क्योंकि इन्होंने साई धर्म तेज की इंटेलिजेंट भी डायरेक्ट की है और अब ये करने वाले हैं छत्रपति का रीमेक। देखते हैं कि ये छत्रपति के रीमेक को जस्टिफाई कर पाते हैं या नहीं। वो तो यार फर्स्ट लुक देखने से ही थोड़ा बहुत क्लियर हो जाएगा कि कैसा रहेगा, क्योंकि छत्रपति को डायरेक्ट किया था एस एस राजमौली ने, और भाई उनकी फिल्म को रीमेक करना इतना आसान तो होगा नहीं। छत्रपति को 5 मई को रिलीज कराने की पूरी की पूरी प्लानिंग की जा रही है और इस फिल्म को प्रोड्यूस कर रहे हैं पैन मूवीज, और उनका ही आइडिया था कि तेलुगु फिल्म की रीमेक में तेलुगु एक्टर को लाने का। बेलमकोंडा की यूट्यूब फैन फॉलोइंग तो देखो यार बहुत ही ज़्यादा गजब है। थिएटर ऑडियंस को लाना इतना आसान नहीं है जितना इन लोगों को लग रहा है। टॉलीवुड में ही नहीं आ रही इनकी ऑडियंस, बॉलीवुड में कैसे होगा यार। अगर फिल्म के फर्स्ट लुक ज़्यादा इंप्रेसिव रहे और फिल्म की हाइप बनाने में कामयाब रहे तो ही ये पॉसिबल हो पाएगा। होप्स हो कि आप सभी को मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको इस फिल्म का कितना इंतजार है। तो मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.